बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, dear viewers, dear teachers. I am Mohammad Ali from channel Friends Physics. Dear viewers, मुझसे बहुत से teachers ने और बहुत से दोस्तों ने ये ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं उनको वीडियो मेकिंग पर, VideoRecording पर, एडिटिंग पर एक मुकम्मल lecture दूं ताकि वो भी अपना सेटअप, अपना चैनल जो है वो स्टार्ट कर सकें। तो बिल्कुल ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग वीडियो नहीं बनाया मैंने, 25 मिनट के अंदर अंदर मैक्सिमम मैं आपको तीन बुनियादी चीज़ें सिखाऊंगा कि वीडियो रिकॉर्ड किस तरीके से करना है, उसको एडिट कितना करना है, किस तरीके से करना है और उसको यूट्यूब पर अपलोड कैसे करना है। तो जस्ट विद इन 25 मिनट्स आप जो टीचर हैं, आप अपना वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर आप मुकम्मल तौर पर सीख जाएंगे कि आपने VideoRecording कैसे करनी है, उसकी एडिटिंग कैसे करनी है और उसको अपलोड कैसे करना है। सो बेनिफिशियल ये तब भी होगा जब आप ये पूरा वीडियो गौर से देखेंगे और फिर हर चीज़ को बार बार प्रैक्टिस करेंगे। हाँ, इसमें जो सॉफ्टवेयर यूज़ होंगे जैसे cinema fv 5 आपने टाइटल में देखा, कैमटेजिया टाइटल में देखा, तो मैं इन दोनों सॉफ्टवेयर के जो लिंक्स है वो भी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूँ ताकि आप वहीं से डाउनलोड करें और अपना एक नया सफ़र जो है कम्युनिटी को ऑनलाइन पढ़ाने का वो स्टार्ट करें। तो let's move towards the first application cinema fv 5। तो व्यूअर्स, आपको रिकॉर्ड, एडिट और पब्लिश के इस फीचर्स में मैं आपको सबसे पहले रिकॉर्डिंग का जो सारा सेटअप है वो समझाऊंगा। इसके लिए आपको किस किस चीज़ की ज़रूरत है तो वो हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले आपके पास एक कॉलर माइक होना ज़रूरी है जो 3 से 4 मीटर तक लेंथी हो, या आपको बाज़ार से तकरीबन 4 से 500 या इवन 1000 की रेंज तक मैक्सिमम एक अच्छा माइक मिल जाएगा। दूसरी चीज़, आपने अपने प्ले स्टोर पे जाके एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है रिकॉर्डिंग के लिए cinema fv 5, और तीसरे नंबर पर आपको चाहिए है एक ट्राईपोड स्टैंड। ये तीन इक्विपमेंट्स आपके पास जब पूरे हो जाएं तो फिर उससे अगला काम कि आपने अपने रूम की सेटिंग कैसे करनी है। तो रूम सेटिंग में लेट से ये आपका रूम है, तो यहाँ सामने व्हाइट बोर्ड लगा है, यहाँ आपने खड़े होकर lecture रिकॉर्ड करना है, ये सामने ट्राईपोड स्टैंड है। अब लाइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। लाइटिंग के लिए आपके पास एक लाइट आपके लेफ्ट वॉल, एक राइट वॉल और एक बिल्कुल आपके व्हाइट बोर्ड के ऑपोजिट जो सामने वाली दीवार है वहां पर लाइट बल्ब होना जरूरी है। हाँ, अगर इतनी सॉकेट्स नहीं अवेलेबल तो फिर आप क्या करें कि लेट से आप इस जगह पर खड़े हैं तो ये दो लाइट्स होना बहुत जरूरी है, ठीक है। बैक लाइट नहीं भी होगी तो उसे जरा शेडो अवॉइड हो जाएगा। तो these two lights are very necessary. और अगर आप इस साइड पर खड़े हैं तो फिर ये दो लाइट्स होना जरूरी है। तो ये आप एक स्केच ज़हन में रख लें कि रूम अरेंजमेंट कैसी होनी चाहिए।
उसके बाद चलते हैं कि जब आप ऐप डाउनलोड कर लेते हैं और ऐप को ओपन करते हैं तो ये ऐप का इंटरफेस आ रहा है, ठीक है। आपके मोबाइल स्क्रीन पर ये इंटरफेस शो रहा होगा। इसमें से हमारे लिए क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, सिर्फ ये तीन चीजें, the settings, the auto focus and the exposure. तो एक एक करके तीनों को एक्सप्लेन करता हूं मैं। नंबर वन पे आ जाते हैं सेटिंग्स पे, ठीक है। सेटिंग्स पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये इस तरीके से एक बार ओपन होगी। इसमें से आपने कुछ भी चेंज नहीं करना, ऑलराइट, इसको ऐसे ही रहने देना है। दूसरे नंबर पे आप इस जगह पर सेकंड नंबर पे वीडियो सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो जैसे क्लिक करेंगे वहां पर भी इस तरीके से एक ऑप्शंस ओपन होंगी। इसमें से भी आपने कुछ चेंज नहीं करना, ये बाय डिफॉल्ट ठीक सेटिंग्स है। और तीसरे नंबर पर ऑडियो सेटिंग्स, इंपॉर्टेंट वन। सबसे पहली चीज देखनी है इंक्लूड ऑडियो ट्रैक पे टिक हुआ हो, ये लाजमी है। फिर आपने ये जो ऑडियो सोर्स लिखा हुआ है इस पे करना है क्लिक। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो माइट भी आपकी सबसे पहली ऑप्शन हेडिंग हाईलाइट हो ब्लू बिल्ट इन माइक। आपने सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करनी है एक्सटर्नल माइक की, क्योंकि आपने जो माइक परचेज किया है वही माइक जो है आप यूज करेंगे और अपना रिकॉर्डिंग जो है वो उसे स्टार्ट करेंगे। अच्छा, जब आप एक्सटर्नल माइक सेलेक्ट कर लेंगे तो आपने क्या करना है, अपने माइक को आपने मोबाइल के साथ कनेक्ट कर देना है। कनेक्शन का कैसे पता चलेगा कि आपको यहां पर माइक का सिंबल बना नजर आएगा, ठीक है। ये अब आपकी सेटिंग्स हो गई कंप्लीट। अब आपने दोबारा अपनी सेटिंग्स को नहीं छेड़ना। फिर आपने क्या करना है कि लेट से सामने जैसे ये बुक्स पड़ी हैं तो ये मेरा व्हाइट बोर्ड है लेट से, और मैं यहाँ पे lecture दे रहा हूँ, तो आपने एक मरतबा ट्राइपॉड स्टैंड पे सेट करने के बाद स्क्रीन पे करना है क्लिक। स्क्रीन पे क्लिक करेंगे तो ये सारी जगह जो स्क्रीन पे नजर आएगी ये फोकस हो जाएगी। फिर आपने क्या करना है, आपने इस जगह पर ऑटो फोकस वाली जगह पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे ये मेन्यू ओपन होगा। अच्छा, इसमें ऑटो फोकस तो रेड हुआ ही होगा, यहां पर लिखा होगा AFL, auto focus lock. सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसके लिए ये एप्लीकेशन यूज होती है वो है ही ये बटन, कि जब हम मूव करते हैं कैमरा के सामने तो हमारा जो डिफॉल्ट कैमरा है, जो मोबाइल का अपना कैमरा होता है, उसकी एप्लीकेशन होती है, उसमें फोकस चेंज होता रहता है। तो उस फोकस चेंज को हमने बचाने के लिए ये cinema fv 5 application को यूज किया है। अब इसमें ऑटो फोकस लॉक की ऑप्शन आपने सिलेक्ट कर लेनी है। सिलेक्ट करेंगे तो ये रेड हो जाएगी, नहीं मैंने पहले से सिलेक्ट की हुई है। जैसे ही ये सारी सिलेक्शन हो जाएगी अब आप अपनी रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने के लिए तैयार हो जाएं। अच्छा, रिकॉर्डिंग चूंकि ऑब्वियसली आप इस वक्त कैमरा के पीछे खड़े हैं, अपने मोबाइल की रिकॉर्डिंग ऑन करने के लिए खड़े हैं, तो आपने सिंपल काम करना है, आपने रिकॉर्डिंग पे क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो अब क्या होगा कि यहाँ पे टाइम चलना शुरू हो जाएगा और यहाँ पर एक ऑडियो बार आएगी। आपने बोल कर चेक करना है कि ये ऑडियो बार अगर सेवन टू फाइव के दरमियान या फाइव को भी एक्सीड कर जाती है तो फिर आपकी ऑडियो क्वालिटी अच्छी है, रिकॉर्डिंग अच्छी हो रही है।
तो इस इंटरफेस के स्टार्ट होने के बाद आपने इसको स्टार्ट रहने देना है और खुद चले जाना है in front of the camera. अब कैमरा पर जाने के बाद देखें, एक्सपीरियंस यही चीज़ होती है कि आप स्टार्ट में क्या क्या गलतियां कर सकते हैं। तो मैं आपको कुछ मिस्टेक्स, कॉमन मिस्टेक्स बताता हूं। तो कॉमन मिस्टेक्स ये ज़हन में रखनी है कि आपने सबसे पहले अपने मोबाइल का फ्लाइट मोड ऑन करना है, नंबर वन। नंबर टू पे आपने ये करना है कि आपने कैमरा के सामने आकर थोड़ी देर खामोश हो जाना है और फिर एक दिमाग में पूरी हिरार्की बनाकर फिर आपने lecture स्टार्ट करना है। एटलीस्ट टेन सेकंड्स का गैप लाजमी दें lecture स्टार्ट करने से पहले। lecture के दो तरीके हैं, या तो आपने साथ साथ लिख के पढ़ाना है या आप व्हाइट बोर्ड पर पहले से एक स्केच जो है वो थोड़ा सा लिख लें और उसके बाद पढ़ाना शुरू करें। फिर उसके बाद आप अगर एक फ्लो में lecture दे रहे हैं तो lecture देते चले जाएं। हाँ, दरमियान में अगर कोई गलती हो जाती है और आपको पता चल गया कि आपने यहाँ पे गलती कर दी है तो आप उस गलती के फौरन बाद रुक जाएं। फिर इसी तरह तीन चार सेकंड का गैप लें और उस गैप के बाद उस सेंटेंस को दोबारा रिपीट करें उसी फ्लो में। जो गैप होगा वो हम जो नेक्स्ट हमारी एडिटिंग वाली कंडीशन होगी उसमें हम उस गैप को रिमूव कर देंगे। अच्छा, फिर एक और चीज, अगर आप एक लंबा वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, वीडियो है जी फोर्टी फिफ्टी मिनट्स का, तो फिर तकरीबन दस मिनट की रिकॉर्डिंग ऑन दस मिनट रिकॉर्ड करने के बाद आप क्या करें, रुकें और फिर जाके अपने मोबाइल कैमरा के पीछे जाएं और देखें कि अभी तक रिकॉर्डिंग हो रही है, क्योंकि अक्सर औकात कुछ ना कुछ एप्लीकेशन में फॉल्ट आ जाता है या किसी इंटरनल एरर की वजह से वीडियो रिकॉर्डिंग रुक जाती है और हमें पता नहीं चलता, हम रिकॉर्ड करते रहते हैं। एक वो दूसरा तरीका ये भी है कि आप अपने ट्राइपॉड स्टैंड के बिल्कुल सामने बैक साइड पे एक मिरर लगवा लें, उस मिरर पे आपको पता चलता रहेगा कि आपकी जो वीडियो है वो बेसिकली रिकॉर्ड हो रही है कि नहीं हो रही। और रिकॉर्डिंग की सबसे बड़ी निशानी इस ऑडियो लेवल का कम ज़्यादा होना है, ठीक है। सो ये एक चीज़ होगी। फिर इसी तरह जब आप फिनिशिंग करें तो फिनिशिंग के एंड पर कोई ना कोई सेंटेंस, कोई ना कोई स्टाइल अपना ज़रूर अपनाएं, सब्सक्रिप्शंस के बारे में कहें और अगले वीडियो के बारे में बताएं कि जी मेरा अगला वीडियो इस टॉपिक पर होगा एटसेट्रा। तो ये हमारी गलतियां हो गई कि हमने किन किन चीज़ों को अवॉइड करना है। अच्छा, अब आपने जब वीडियो रिकॉर्ड कर लिया है, इस वीडियो को रिकॉर्ड करके मोबाइल में इसे कहाँ से निकालना है, तो उसके लिए आप देखें कि आपने करना यह है कि अपने मोबाइल की इंटरनल स्टोरेज, यानी इसको लैपटॉप से कनेक्ट करें, इंटरनल स्टोरेज में जाएं, इंटरनल स्टोरेज में DCIM का फोल्डर सिलेक्ट करें, उस फोल्डर में हंड्रेड साइन के नाम से एक फोल्डर होगा, इसको आप ओपन करें तो यहाँ पर आपका रिकॉर्डेड वीडियो जो है वो पड़ा हुआ होगा। तो इस वीडियो के साथ अब हमने क्या करना है, इसको हम लेकर जाएंगे कैमटेजिया में। तो हमारा नेक्स्ट डेमो जब स्टार्ट होने लगा है कि कैमटेजिया में हमने इसको शॉर्टेस्ट टाइम में इसकी एडिटिंग कैसे करनी है, वो टूल्स आपने कैसे यूज करने हैं। तो let's move towards Camtasia. Viewers, ये है हमारा कैमटेजिया का इंटरफेस। अब इस इंटरफेस में हमने अपने वीडियो को कैसे यूटिलाइज करना है, कैसे एडिट करना है, तो मैं बिल्कुल सिंपल स्टेप्स में कुछ मिनट का एक डेमो दूंगा।
आपने सबसे पहले क्या करना है कि इसका मेन्यू गौर से देख लें। इसमें जो जो मेन्यू हमें ज़्यादा काम आएगा मैं सिर्फ वही यूज़ करूँगा। आपने सबसे पहले क्लिक करना है इंपोर्ट मीडिया पर, और इंपोर्ट मीडिया में आपने अपना वो वीडियो जिसे एडिट करना है, लेट्स से मुझे ये वीडियो एडिट करना है तो मैं इसे ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद ये मीडिया बिन में आ गया है, इसको मैं यहाँ से ड्रैग करूँगा और अपने फ्रेम वाली जगह पर ले आऊँगा। अब ये वीडियो कितना लेंथी है उसके लिए ये जो प्लस और माइनस वाला साइन है इसको आप कम ज़्यादा करके, ठीक है, इसकी लेंथ को टोटल एडजस्ट कर सकते हैं। अच्छा, नाउ सबसे पहला टूल, चूंकि मैंने आपको कहा था कि स्टार्टिंग में आपने थोड़ा सा पॉज लेना है, तो लेट्स से वो स्टार्टिंग वाला हिस्सा अगर मुझे रिमूव करना है तो ये सबसे मेन चीज़ है, ये जो बार मूव कर रही है आपने जहां जहां से जो कुछ रिमूव करना है वो इसी से किया जाएगा। तो आप वीडियो पर डबल क्लिक करें, ये बिल्कुल स्टार्ट में आ जाएगा। अब आपने जितना हिस्सा स्टार्ट में पॉज लिया था इस रेड वाले पोर्शन को पकड़ें, ड्रैग करते जाएं और जहां तक आपने इसको रिमूव करना है वहां तक इसको सिलेक्ट करें और उसके बाद यहाँ पे कट पे क्लिक कर दें, तो इतना हिस्सा रिमूव हो गया। हाँ, फिर आपने कहीं अगर मिस्टेक की थी, जैसे मैंने कहा कि मिस्टेक भी हो सकती है, तो मैंने कहा था वहाँ पे पॉज लें। अब देखिए ये जो दरमियान में सफ़ेद सी बार आ रही है ये पॉजेज को शो कर रही है। बार ऑडियो है और दरमियान में जहां बार नहीं है वो आपके पॉजेज हैं। तो लेट से आपको पता है कि यहाँ पे मैं थोड़ी देर खामोश हुआ था, मैंने गलती की थी, तो यहाँ पर आए, जहां तक आपने गलती की है फिर उसी तरह उतना हिस्सा सिलेक्ट कर लें और अगेन कट पे क्लिक कर दें। ठीक हो गया। तो इस तरीके से आप एक पूरा फ्लो में जो lecture है वो create कर सकते हैं। नंबर टू, अब आपका ये जो बार है, जो ऑडियो लेवल है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पर अगर आपको ऑडियो ऑप्शंस नजर आ रही हैं तो वेल, अदरवाइज यहाँ पे आप मोर पे क्लिक करेंगे, ऑडियो इफेक्ट्स पे क्लिक करेंगे। अब दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, नॉइज रिमूवल और ऑडियो कंप्रेशन। अगर आपने ऐसी जगह पर वीडियो रिकॉर्ड किया है जहां पर बहुत ज़्यादा शोर है तो फिर आप नॉइज रिमूवल वाली फाइल को सिलेक्ट करें और अपने वीडियो के ऊपर इसको पेस्ट कर दें। ठीक है। अच्छा, उसके बाद आप नॉइज लेवल जो है उसको एडजस्ट कर सकते हैं। वीडियो को बार बार सुन के देखें कि अगर आपकी वॉइस भी ठीक है और शोर भी कम हो गया तो बस ये लेवल्स यहीं पर एडजस्ट रहने दें। उसके बाद अगर आप अपने लेवल ऑफ ऑडियो को इंक्रीज करना चाहते हैं तो आपने यहाँ से क्या करना है कि ऑडियो कंप्रेशन को यहाँ पर पेस्ट करना है। उससे क्या होगा कि आपका साउंड एक लेवल में आ जाएगा, जो राइज और फॉल है वो खत्म हो जाएंगे। और फिर आप क्या करेंगे, ये जो ग्रीन लाइन है इसी को पकड़ के ऊपर की तरफ थोड़ा सा खींच दें, खींच देंगे तो आपका ऑडियो लेवल इंक्रीज हो जाएगा और अब आप वीडियो प्ले करेंगे तो आपको पहले से ज़्यादा ऑडियो सुनाई देगा। तो ये ऑडियो सेटिंग्स आपने जहन में रखनी है, ठीक है। सिमिलरली नेक्स्ट, अब अगर मुझे अपने lecture में कहीं पर कोई इमेज ऐड करना है बोलते हुए, यानी मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पर इंटरफेरेंस के बारे में बात कर रहा हूँ या कुछ बात कर रहा हूँ, तो मुझे एक इमेज ऐड करना है, तो वेरी सिंपल, आपने मीडिया पे दोबारा आना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है और इंपोर्ट मीडिया कर देना है। अब लेट से मुझे ये वाला एक इमेज अपने वीडियो में ऐड करना है, तो मैं ओपन पे क्लिक कर दूंगा, यहाँ से इसको ड्रैग करूंगा और इस जगह पर ये इमेज को पेस्ट कर लूंगा। अच्छा, अब एक प्रॉब्लम हो गया कि अब यहाँ से प्ले होगा तो पीछे ऑडियो तो आ रहा है,
बी आगे शिफ्ट हो रहा होगा, सी और डी सब आगे शिफ्ट हो रहे होंगे।
ठीक है, ऑडियो तो आ रहा है, लेकिन मेरी वीडियो पीछे छुप गई है। तो मैं चाहता हूं कि वीडियो भी नजर आए और ये ऑडियो भी नजर आए, तो मैं इस इमेज का जो साइज है वो अगर कम कर दूंगा तो वीडियो भी पीछे चलता रहेगा और साथ साथ ये इमेज भी नजर आता रहेगा। हाँ, अगर आप पूरा इमेज दिखाना चाहते हैं तो भी ठीक है, इसका साइज फुल रखें। और अगली चीज कि अगर मैं देखें इस इमेज को पकड़ के अपने वीडियो से नीचे ले जाऊं तो इमेज नजर आना बंद हो जाएगा। ये बेसिकली लेयर्स हैं, आपके वीडियो से ऊपर जो भी चीज आप रखेंगे वो वीडियो के ऊपर शो होगी और जो भी चीज आप इसे नीचे लेकर जाएंगे वो ऑटोमेटिकली इसके पी-, पीछे चली जाएगी। तो सारी चीजों को आपने इसके ऊपर वाले लेवल पर रखना है। ये इमेज है, मैं इस इमेज को सेटअप करना चाहता हूं तो सो ऑन, ये जो मूवमेंट है ये चलती रहेगी, ठीक है। फिर इसी तरह जैसे यहाँ पर आपको एक टेक्स्ट लिखा नजर आ रहा है, तो उसका तरीकेकार ये है कि आप यहाँ पर एनोटेशंस पे क्लिक करें और यहाँ पर इसको पिक करके अपने स्क्रीन पर ले आए, इसके ऊपर डबल क्लिक करें। लेट से मुझे अपना नाम लिखना है तो मैं अपना नाम लिखूंगा, इसको साइज एडजस्ट करूंगा और यहाँ पे जहां भी मैं इसको रखना चाहता हूँ। अच्छा, अब मैं इसे इस वीडियो में कितनी देर तक अपीयर करना चाहता हूँ, तो इसी का जो एक बार है वो यहाँ पे अपीयर हो गया। तो इसको खींच के अगर आप यहाँ तक ले जाएंगे तो देखें जब तक वीडियो चलता रहेगा ये जो नाम है यहाँ पर लिखा नजर आता रहेगा। ऑल राइट, तो इसी तरीके से बहुत से और टूल्स हैं, उनको आप खैर यूट्यूब पे ट्यूटोरियल्स पे भी देख सकते हैं। तो मैं अब चलूंगा कि लेट से हमने वीडियो को कर लिया है फाइनलाइज, कटिंग्स कर ली हैं। अच्छा, अगर आप वीडियो को दरमियान से कहीं स्प्लिट करना चाहें, लेट से मैं चाहता हूं कि मैं यहाँ से वीडियो को दो हिस्सों में तकसीम करूं और दरमियान में कुछ और ऐड कर दूं, तो आपने क्या करना है, इसको इस जगह पर लेकर आना है और कीबोर्ड से एस प्रेस कर देना है, एस फॉर स्प्लिट, तो आपका वीडियो दो हिस्सों में तकसीम हो गया। अब आप चाहते हैं कि मैंने ये इमेज बेसिकली दरमियान में यहाँ पर एडजस्ट करना है या यहाँ पे कोई और वीडियो ऐड करनी है, तो आप यहाँ पे वीडियो भी ऐड कर सकते हैं। तो ये सारा कुछ कर लेने के बाद, क्या-क्या करने के बाद, कटिंग्स करने के बाद, मिस्टेक्स रिमूव करने के बाद, इसी तरह एनोटेशंस ऐड करने के बाद, ऑडियो लेवल सेट करने के बाद, अब मुझे करना है इस वीडियो को जनरेट। तो क्या करना है मैंने, I will do, मैं थोड़ा सा यहाँ पे सेटिंग्स को सेट करके दैट्स इट, ठीक है, ये हमारा वीडियो आ जाता है यहाँ पर।
तो नाउ अब आपने इसको जनरेट करना है, फाइनलाइज कर लिया, अब इसको आपने जनरेट करना है। अच्छा, एक चीज़ मैं बताता रहूँ कि जो आपकी cinema fv 5 से फाइल बनेगी ना, वो बहुत हैवी बनेगी, तो उससे परेशान नहीं होना। उसके लिए आपके मोबाइल में एक तो स्टोरेज अच्छी होनी चाहिए, स्टोरेज कम नहीं होनी चाहिए। नाउ आपने क्लिक करना है राइट कॉर्नर पे शेयर के बटन पर और फिर क्लिक करना है लोकल फाइल्स पर और फिर आपने यहाँ पर M P four up to seven twenty इस पे क्लिक करना है। टेन एटी पे मोस्टली अक्सर एरर्स आ जाते हैं अगर आपके मोबाइल के अपने कैमरा रेजोल्यूशन अच्छी नहीं है, तो M P four seven twenty P इसको आप सिलेक्ट करें। सिलेक्शन के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें, अपने प्रोजेक्ट को नाम दें, जैसे मैंने यहाँ पे इंटरफेरेंस का नाम लिखा और यहाँ पे जो भी आपने फोल्डर सिलेक्ट करना है, लेट्स से मैं चैप्टर नाइन सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे सेव करता हूँ, दैट्स ऑल राइट। अब मैं जैसे ही फिनिश पे क्लिक करूंगा तो जस्ट ऑब्जर्व के क्या होता है। जैसे ही मैं फिनिश पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर एक रेंडरिंग वीडियो का ऑप्शन आएगा। अब ये बहुत स्लो प्रोसेस है, ठीक है। इसको तकरीबन अगर आपका वीडियो तकरीबन थर्टी टू फोर्टी मिनट्स का है तो इसको तकरीबन आधा घंटा लग सकता है। ये प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपका वीडियो रेडी हो जाएगा और उसका अब जो साइज होगा वो कुछ सौ एम बीज में होगा। पहले जो जी बीज में फाइल बनी थी अब वो कुछ सौ एम बीज में आ जाएगी। तो जब आपका वीडियो कंप्लीटली यहाँ से डेवलप हो जाएगा, अब हमने उसको करना है अपने चैनल पर अपलोड। तो अब मैं थोड़ा सा पोर्शन ऐड करूंगा कि उसको चैनल पर अपलोड कैसे किया जाए। तो व्यूअर्स, जो वीडियो हमने रिकॉर्ड किया, एडिट किया, फाइनलाइज किया, अब आपका चैनल है, बिल्कुल न्यू चैनल है, तो आपने उस पर अपलोड कैसे करना है, उसमें किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है, तो वो बिल्कुल शॉर्टली मैं कुछ बातें बताता चलूँ। आपने यूट्यूब ओपन करना है, आपने अपना चैनल साइन इन करना है और यहाँ पर एक आइकॉन आ रहा होगा create का, इस पे आप करेंगे क्लिक और अपलोड वीडियो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। एक ये इंटरफेस ओपन होगा। अब आपने फाइल सेलेक्ट करनी है। अब वो फाइल लेट से मैंने ये जो मेरी वीडियोस मैंने एडिट करके फाइनलाइज की हैं, जहां सेव किया था वहां पे उसे सिलेक्ट करूंगा और ओपन कर दूंगा। अच्छा, जैसे ही ओपनिंग आएगी, अब देखें बिल्कुल यहाँ बॉटम पर अपलोडिंग का एक ऑप्शन आ रहा है। अभी इसको अपलोड करेगा, फिर इसकी प्रोसेसिंग होगी, फिर हंड्रेड परसेंट तक जाएगा। उसके जाने जाने में आपने किन चीज़ों का ख्याल रखना है। सबसे पहले आप इसको टाइटल दें। अब जैसे मैंने इसका वीडियो इंटरफेरेंस का है, ठीक है, फिर इसी तरह एक स्ट्रेट स्लैश डाल के इंटरफेरेंस है, ये एफएससी का वीडियो है, फिर इसी तरह ये NMDCAT के लिए भी यूज़ हो सकता है, और फिर उसके बाद आप अपना नाम लिख दें, ठीक है, कि आप वीडियो बनाने वाले हैं। फिर उसके बाद दूसरी चीज़ आती है डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में आप इस वीडियो के बारे में कुछ मज़ीद डिटेल्स ऐड करना चाहते हैं, एक वीडियो का रिव्यू देना चाहते हैं, लर्निंग आउटकम्स लिखना चाहते हैं कि आप इस वीडियो में क्या क्या सीख सकते हैं, तो वो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद अगली चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है थंबनेल। यूट्यूब पे आपको भी पता है कि आप भी किसी वीडियो को क्लिक करते हैं तो मोस्टली थंबनेल देख के क्लिक करते हैं। तो कोशिश करें कि अपना थंबनेल किसी डिज़ाइनर से अच्छा एक डिज़ाइन करवाएं और उसमें एक छोटी सी स्पेस रखें जहाँ पे आप टाइटल जो वीडियो का है वो दे सकें। तो फॉर एग्जांपल मैंने कुछ डिज़ाइन जो हैं वो बनवा के रखे हुए हैं, तो लेट से मैं यहाँ से अपना थंबनेल पिक करता हूँ। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मेरी पिक्चर लगी है, साथ जो क्लास जिस क्लास का lecture है वो मेंशन किया है और साथ उसका टाइटल है, तो ये थंबनेल ऐड हो गया। अच्छा, ये नीचे इस वीडियो का लिंक, यूट्यूब जिस लिंक के साथ इसको एसोसिएट करेगा, आप चाहे तो यही लिंक यहाँ से कॉपी करें और क्या करें कि एक वर्ड फाइल बना लें। उस वर्ड फाइल में अपने वीडियो का नाम लिखें और इस लिंक को पेस्ट कर दें। फिर आप जैसे जैसे वीडियोस बनाते जाएंगे तमाम लिंक्स को और वीडियो नेम्स को वहां पर पेस्ट करते जाएं तो आपकी पूरी प्लेलिस्ट बन जाएगी, जिसको आप बाद में फेसबुक पर या व्हाट्सएप में शेयर भी कर सकते हैं सिलेक्ट ऑल करके। फिर अगर आप एक पूरा कोर्स बना रहे हैं तो यहाँ पे अगली चीज़ देखें, प्लेलिस्ट आ रही है। आप यहाँ पर अपनी प्लेलिस्ट create करें, आप फर्स्ट ईयर के lectures रिकॉर्ड करने लगे हैं, सेकेंड ईयर के, बीएससी के, जो भी है वो बनाकर यहाँ पर डन कर दें, उसको सिलेक्ट कर लें। फिर उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ के यूट्यूब आपसे पूछता है कि आप ये वीडियो किड्स के लिए बना रहे हैं या नहीं, तो नो का ऑप्शन आपने सेलेक्ट कर लेना है। हम ये किड्स के लिए बिल्कुल नहीं बना रहे, हम नॉर्मल एज मैट्रिक एफएससी के लिए बना रहे हैं। फिर उसके बाद शो मोर पे क्लिक करेंगे आप। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, यहाँ पे आता है टैग्स। अब आपका जो टैग है वो वन वर्ड या एक टू वर्ड और थ्री वर्ड, एक ऐसी बात हो, एक ऐसा वर्ड हो जिसकी बिना पर आपका वीडियो सर्च में आए। तो मैं चूंकि एफएससी से रिलेटेड एक वीडियो बनाया है तो मैं यहाँ पर एफएससी लिखूंगा, एंटर प्रेस कर दूंगा, इंटरमीडिएट लिखूंगा, प्रेस कर दूंगा। अब पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेज है फॉर एग्जांपल, एक बड़ी बड़ा इंस्टीट्यूट है, उसके lectures बहुत ज़्यादा सर्च होते हैं, तो मैं पंजाब कॉलेज lectures लिखूंगा, एंटर कर दूंगा। तो जैसे मैं एंटर करूंगा तो ये टैग यहाँ पर सेव होता चला जाएगा। तो यहाँ पे आप 500 के करीब वर्ड्स लिख सकते हैं, टैग्स पे आप बाकायदा यूट्यूब पे सर्चिंग भी कर सकते हैं। अच्छा, बस यहाँ पर आपने ये ऑप्शन सेट करने के बाद फिर नेक्स्ट पोर्शन आता है वीडियो एलिमेंट्स। वीडियो एलिमेंट्स, जब तक ये वीडियो पूरा प्रोसेस नहीं हो जाएगा, ठीक है, तब तक आप वीडियो एलिमेंट्स को ऐड नहीं कर सकते। ये आ, मतलब इसके लिए इतना ज़रूरी नहीं है कि आप इस पर अभी इतना काम करें, पहले आप थोड़ा सा लर्निंग कर लें। उसके बाद चेक्स, ठीक है, तो चेक्स में अपेरेंटली कॉपीराइट क्लेम का आपका ऑप्शन आ रहा हो। फॉर एग्जांपल मैं अपना ही एक वीडियो अपने एक और चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ तो माइट भी मुझे कॉपीराइट क्लेम जो है वो यहाँ पर आ जाए, बट लिव it.
अब आते हैं एंड पे, आपने विजिबिलिटी पे क्लिक करना है। विजिबिलिटी पे आकर देखें मेरा यहाँ पर नीचे क्या आ रहा है, check complete, no issue found. अब पूरी तरह मेरा वीडियो अपलोड होने को तैयार है। तो मैं यहाँ पर सेव और पब्लिश तो लिखा हुआ है, इसको सिलेक्ट रहने देना है और आपने पब्लिक पे सिलेक्ट कर देना है और इसके बाद आपने क्लिक कर देना है पब्लिश पर। जैसे ही आप पब्लिश पर क्लिक करेंगे, ठीक है, that's it, your video has been uploaded and now you are presentable to the whole YouTube community. तो इस तरीके से आप एक पूरे प्रोसेस के तहत cinema fv 5 से रिकॉर्डिंग कैसे करनी है, कैमटेजिया से एडिटिंग कैसे करनी है और आपने यूट्यूब पर अपलोड कैसे करना है। तो I want कि हम पाकिस्तानी जो teachers हैं वो मिल मिलाकर आगे बढ़ें, रिकॉर्डिंग्स करें और हम अपने बच्चों को बेहतरीन नॉलेज जो है वो प्रोवाइड कर सकें। आज के लिए इतना ही। अपना भी ख्याल रखिएगा, हमारे चैनल का भी ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।